तो क्या होता है दोस्तों, जब हम फर्स्ट टाइम कभी स्टेज पर आते हैं ना, तो आप में से बहुत सारे लोग बहुत सारी मिस्टेक्स करते हैं। आपको पता है टेक्निक क्या फॉलो करनी है, बट स्टिल आप कंफ्यूज रहते हैं कि भाई यहाँ पर आ गया, लोग देख रहे हैं, स्माइल करना है, क्या करना है, हाथ सडनली ऐसे आ जाते हैं। वो सडनली होता है सबके साथ, राइट? सो बेसिकली आपके साथ ऐसा क्यों हुआ कि भाई ऑनलाइन में आप बहुत अच्छा बात करते हैं, सडनली यहाँ पर आ गए तो आप अच्छा बात नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा एंग्जाइटी आ रहा है। ऐसा क्यों हुआ है? बिकॉज ये स्टेज आपके लिए फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है। जब आप फर्स्ट टाइम कहीं पे भी बात करते हैं, चांसेस ज़्यादा है कि आपका माइंड आपको ये बोलेगा कि आप अच्छा नहीं कर सकते, राइट? सो सॉल्यूशन क्या है उसका? सॉल्यूशन एक ही है जो मैं आपको बार बार बताता हूँ, वो है आपका ब्रीदिंग। आप सबका ब्रीदिंग अभी भी थोड़ा सा कम ज़्यादा हो रहा है, एग्री? राइट? मेरा ब्रीदिंग बहुत नॉर्मल है। क्यों? क्योंकि ये स्टेज पर आने से पहले मैंने इसे बहुत सारे स्टेजेस पर बात किया है, ठीक है। अगर मैं इससे बड़े स्टेज पे बात करूंगा तो भी पॉसिबली थोड़ा सा मेरा एंग्जाइटी थोड़ा सा बढ़ सकता है, but still I know how to manage. कैसे करना है मुझे अपने ब्रीदिंग को मैनेज करके। अब आपको अपने ब्रीदिंग को मैनेज कैसे करना होता है, तो सिंपल आपका माउथ, नॉट नोज, अपने मुंह से आपको हल्का हल्का सांस लेना होता है, थोड़ा थोड़ा। That is a very basic thing जो आपको फॉलो करनी चाहिए, जो शायद आप में से बहुत कम लोगों ने फॉलो किया आज। एग्री करते हैं आप? कितने लोग यहाँ पर हैं जिन्होंने एक्चुअली यहाँ पर आने के बाद हल्का सा एक्सहेल किया? रेज your hand. एक पर्सन ने, दो पर्सन। आपने क्यों नहीं किया? भूल गए क्या? याद नहीं था, बहुत पहले हुआ था training तो याद नहीं आ रहा, राइट? ऐसा हुआ है? मेरी आवाज़ आ रही है सभी को या माइक? ओके। सो जब आप यहाँ पर आते हैं ना, जैसे मान के चले आप यहाँ पर आ रहे हैं तो एंग्जाइटी आ रही है, भाई डाउट आ रही है, क्या करना क्या करना आगे। The first thing is you should your body posture. सबसे पहला दोस्तों आपका बॉडी पोस्चर सही होना चाहिए। अंदर कुछ भी चल रहा है ना, दिखाओ मत क्या चल रहा है। हैव अ स्माइल, हल्के से हाथ ओपन, स्माइल के साथ हाथ थोड़े से ओपन रखना है, माउथ ओपन, एक्सहेल करना चाहिए आपको, राइट? और आप में से बहुत कम लोगों ने ये किया, आगे डायरेक्टली और बात करना शुरू किया। ऐसा किया आप सबने? आप प्रिपेयर नहीं थे इस तरह के इंट्रोडक्शन के लिए, क्योंकि मैंने आपको बताया नहीं कि हाँ ऐसा कुछ होने वाला है। और शायद ये रीज़न है कि आप जब प्रिपेयर्ड नहीं रहते हैं तभी ऐसा होता है। बट ऑनेस्टली मैं आपको मेरा एक्सपीरियंस बताऊँ, इस इवेंट के लिए मैंने कुछ भी प्रैक्टिस नहीं की है, ना ही मैंने ये प्रैक्टिस की कि मुझे आज क्या बोलना है आपके सामने। मैंने खाली यहाँ पर आया मैं और मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ just because of three secret. पहला सीक्रेट मेरा ब्रीदिंग नॉर्मल।
आपका ब्रीदिंग अगर नॉर्मल नहीं है तो आप कहीं पे भी बात करो दोस्तों, आप स्टैमर करने वाले हो। ओके एवरीवन, अब आप सभी ने एक्सपीरियंस किया कि यहाँ से व्यू अलग आता है और वहाँ से अलग आता है, एक्सपीरियंस क्या? तो ये वाला व्यू में क्या एंग्जाइटी, वो वाले व्यू में कंफर्ट जोन आता है। कंफर्ट जोन में आप सिटिंग में अच्छा बात कर रहे थे और यहाँ पर आने के बाद आप हल्का सा एंग्शियस फील कर रहे थे। तो दोस्तों मेरा सबसे पहला सीक्रेट जो शायद आप सभी को फॉलो करना है टू ओवरकम योर stammering, जो मैं भी फॉलो कर रहा हूँ, मैंने आज कोई भी प्रैक्टिस नहीं की है, ना मैं उसको एक हफ्ते से कर रहा हूँ, ना मैंने उसको एक साल से प्रैक्टिस किया, मैंने प्रैक्टिस ही नहीं की है। तो ये मिथ कि stammering प्रैक्टिस करने से ओवरकम होती है, इट्स रॉन्ग, ये मिथ है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, stammering को ठीक करने के लिए सबसे बेसिक पॉइंट ब्रीदिंग को मैनेज करना सीखो। आप कभी भी कहीं भी बात करने जाएंगे, आपका बेसिक प्रायोरिटी ब्रीदिंग मैनेज करना ही होना चाहिए। और ब्रीदिंग मैनेज करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बेसिक चीज़ क्या आपके पास, आपका माउथ हल्का सा ओपन रखा करो, थोड़ा सा। इससे क्या होगा, इससे आपका माउथ इनहेल करेगा गले तक या छाती तक और फिर एक्सहेल करेगा। ये आपको करते रहना चाहिए, जो शायद आप मिस कर रहे थे। आप उस चेयर पे बैठे थे, आप यहाँ पर आ रहे थे, आपका माउथ क्लोज था, शायद आप भूल गए माउथ ओपन करना। हो रहा था आपके साथ ऐसा? कितने लोग ऐसे जहाँ पर उनका माउथ क्लोज था, यहाँ तक आने तक माउथ क्लोज था, ओपन करना चाहिए था आपने हल्का सा, और यहाँ पर आने के बाद एक्सहेल करना चाहिए थोड़ा सा, बिकॉज इससे आपका एंग्जाइटी यहाँ से आ जाता है। ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अब ये सीक्रेट नहीं, मैं इसी के बाद आपको बता रहा हूँ। पहला था सीक्रेट ब्रीदिंग, और ब्रीदिंग के साथ आता है दोस्तों आपका बॉडी। ये सीक्रेट नहीं बट ये आपका प्रिकॉशन है बात करते समय। बॉडी लैंग्वेज ऐसी रखनी चाहिए जैसे कि आप एक कॉन्फिडेंट पर्सन हो। आप अंदर से कितना भी एंग्शियस हो, आगे वाले को फर्क नहीं पड़ेगा। आप कैसे दिखा रहे हैं उससे फर्क पड़ रहा है। आपको दिखाना कैसे खुद को कि मैं कॉन्फिडेंट पर्सन हूँ, हमेशा ही दिखाओ। Fake it till you become it, समझ रहे? अपने आप को ऐसा दिखाओ कि आप एक्चुअली कॉन्फिडेंट पर्सन हो। ये प्रिकॉशंस है, ये प्रैक्टिस नहीं है, राइट? तो आप जब यहाँ पर आते हैं, आने के बाद थोड़ा सा टाइम ले, दो सेकंड पाँच सेकंड टाइम लीजिए, अपने पैर को चेक कीजिए, आपके लेग्स पैरेलल है या नहीं है। नहीं है पैरेलल, पैरेलल बनाओ थोड़े से, बैलेंस, बॉडी बैलेंस दोनों पैर पे आना चाहिए। आ गया दोनों पैर पे बॉडी बैलेंस, एक्सहेल कर लिया, हाथ थोड़े से ओपन कर लीजिए, हैव अ स्माइल। और अब आपकी टेक्निक यहाँ पर आने वाली है। यही टेक्निक मैं आपको लाइव ऑनलाइन सिखाता हूँ, आपने उसे फॉलो किया क्या? नहीं किया, भूल गए ना? तो समझ रहे कितना सिंपल था वो कंसेप्ट। हो सकता है बैच वन से हो या बैच थर्टी से हो, कोई आप किसी भी बैच से हो, टेक्निक सेम था, थोड़ा सा अपग्रेडेशन हुआ है बट टेक्निक सेम था दोस्तों। आप में से कितने लोगों ने आज हैंड मूवमेंट करने की कोशिश की? यहाँ पर रेजर है, वेरी गुड बट क्या आपने इसको as per the word try किया? As per the content try किया? नहीं किया। क्यों नहीं किया? अरे भूल गया। ये प्रिकॉशंस है। अगर आपकी ये आदत है ऐसे बात करने की तो क्या होगा दोस्तों? प्रैक्टिस भी नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि ये आदत ही आपकी ऐसी है कि आप डांस करते करते या हैंड मूवमेंट करते करते बात कर रहे हैं। वेरी सिंपल कितना इफ़ेक्टिव लगता है ऐसी चीज़ बात करना। तो पहला सीक्रेट क्या था आपका? ब्रीदिंग स्टेट आपका मैनेजेबल रहना चाहिए ऑल द टाइम ठीक है? सेकंड सीक्रेट जो है बेसिकली आपकी ऑडियंस के पॉइंट ऑफ़ व्यू से। तो मेरा एक सिंपल क्वेश्चन है, जो रिसेंट बैच से उनको आंसर पता है बट आप सबको पहला क्वेश्चन है, आपका सबसे पहला ऑडियंस कौन होता है? Let me know self यहाँ आने के बाद आप में से कितने लोगों ने खुद से बात करते हुए बात किया? किसी ने नहीं। आपने ऑडियंस को देख के बात किया, सभी ने बात किया। क्या आपने खुद को सुनने की कोशिश की? नहीं। आपने बात किससे किया? आगे वाले से। किया ना बात? जब आप नेक्स्ट पर्सन से बात करते हो तो आप उसको इंप्रेस करने के चक्कर में बात अभी मैं आपसे जब बात कर रहा हूँ ना, मेरा वॉइस मेरे कानों में जा रहा है। मैं अपने वॉइस को सुन सकता हूँ कि मैं कैसे बात कर रहा हूँ। आपकी आवाज़ आपको नहीं आ रही थी दोस्तों। और जब आप अपने आप को सुनते हैं तो यू एक्सपीरियंस कि मैं अकेले में बात कर रहा हूँ, जैसे कि मैं घर पे बात कर रहा हूँ। मैं ऐसे बात कर रहा हूँ जैसे कि मैं घर पे अकेले और मैं अकेले में ऐसे बात, मैं भूल गया आपको कि आप मेरे सामने हैं अभी। अगर आप ऐसे बात करेंगे ना यू विल नोटिस कि आप स्टैमर नहीं करते कभी। क्योंकि जब घर पे अकेले हैं, आप कंफर्टेबल हैं। जब आप रियल लाइफ में आ गए, स्टेज पर आ गए ना, आगे वाले को भूल जाओ कि आपके सामने कौन है। अपने आप को सुनना स्टार्ट करो। सो सेकंड सीक्रेट क्या है? लाइफ टाइम प्रैक्टिस नहीं करना है। सेकंड सीक्रेट क्या है? अपने आप को सुनो जितना हो सके उतना, अपने कानों को एक्टिव करो। Write down the second secret, active listening. और हम इसकी प्रैक्टिस लेने वाले वापस से कि आप इंट्रोडक्शन दिए ना, मिस्टेक किया, इसको ट्राई करके देखो, you will see improvement immediately, right. तो second secret is active listening. अब दोस्तों क्यों ऐसा होता है कि हम अपने आप को सुन नहीं सकते? क्योंकि हमें लगता है कि हमें उसको देख के बात करना है आगे वाले को, बट क्या मैं आपको देख के बात कर रहा हूँ क्या? थोड़ा थोड़ा देख के बात कर रहा हूँ क्या? हमेशा मैं आपको देख के बात कर रहा हूँ क्या? नहीं। अब जैसे कि विनोद जी मेरे से बहुत दूर है, मैं उनका, मैं उनकी आंखों में नहीं देख सकता, मैं उनके चेहरे के साइड में देख सकता हूँ कहीं ना कहीं, तो मैं देख सकता हूँ ना। तो क्या मुझे उनको देख के बात करना चाहिए? नहीं, मैं हल्का सा वहाँ देख सकता हूँ, यहाँ देख सकता हूँ। अब जैसे कि मेरे लिए राइट ऑडियंस है, मैंने आपको सिखाई चीज़ प्रेजेंटेशन में, राइट? ये मेरा राइट हैंड है, it's right present right audience for me. अगर मैं इनको दे, अगर मैं इनको देखूँगा तो मैं कैसे देखूँगा? देख लिया मैंने इनको, आपको देख लिया मैंने, मैं आपकी तरफ नहीं देख रहा हूँ बट मैं आपको दिखा रहा हूँ कि शायद मैं आपकी तरफ देख रहा हूँ। मतलब ऑडियंस को ऐसे प्रिटेंड करो कि आप उनकी तरफ देख रहे हो, बट आप एक्चुअली उनकी तरफ नहीं देख रहे, आप क्या कर रहे हो, एक्टिवली लिसनिंग कर रहे हो। समझ रहे मेरी बात? ये जब आप अपने हैबिट में लाओगे ना, आपको प्रैक्टिस नहीं करना पड़ेगा, बिकॉज आप कैसे बात कर रहे हैं इसी का अकेले में बात करते हैं। मेरा ब्रीदिंग नॉर्मल है और मेरा हर वर्ड मैं सुन सकता हूँ कि मैं कैसे बात करूँ, which leads to me as a effective speaker. क्या आपने ऐसा किया आज? नहीं किया, राइट? आपको दूसरा मिस्टेक समझ में आ रहा है? Third secret, write down, that is mind script. I think आप में से कुछ लोगों को माइंड स्क्रिप्ट नहीं पता क्या है, शायद हो सकता है कि आप पुराने बैचेस से हो और मैंने नए बैचेस में ऐड किया है, राइट? जो पुराने बैचेस से है उनको नहीं पता, बट जो नए बैच में है, क्या आप में से कोई थोड़ा सा एक्सप्लेन कर सकता है यहाँ पे कि माइंड स्क्रिप्ट क्या हो सकता है? सो लेट्स से दोस्तों कि मैं इस सेंटेंस को पढ़ने वाला हूँ, इसका नाम है Ankush Pare global academy connect two zero two three, दो हज़ार तेईस, ठीक है। अगर मैं इसको रीड करूँगा तो रीडिंग कैसे होता है? रीडिंग हम वर्ड बाय वर्ड करते हैं, राइट? आप इसको देखेंगे और इसको बोलेंगे Ankush Pare global academy connect 2023, ठीक है। This is called as a reading concept. What is mind script concept? Mind script में भी सेम फॉलो करना है। आप जिस वर्ड को बोलना चाहते हैं उसी की तरफ ध्यान दो, आगने वाले वर्ड की तरफ ध्यान मत देना, और आप वहीं पे गलती करते हैं। आप वहाँ बैठकर सोच रहे कि मेरा नाम कैसे बोलूँगा मैं, जो आपकी फ्यूचर स्टेट का पार्ट था, आपका प्रेजेंट स्टेट नहीं था वो। ऐसा कितने लोगों ने सोचा आज बैठे बैठे कि मेरा नाम मैं कैसे बोलूँगा, ऐसे कितने लोगों के मन में डाउट्स आए आज? वहीं पर सबसे बड़ी गलती आपकी कि आप फ्यूचर में गए कि मुझे ये बोलना है, वो बोलना है, ऐसे करना है, वैसे करना है, और आप प्रेजेंट में जिस जो आपके हाथ में था आपने वहाँ पे ध्यान ही नहीं दिया कि आप वहाँ पे ब्रीदिंग को मैनेज कर सकते थे, आप अपने आप को एंगेज रख सकते थे प्रेजेंट स्टेट में। तो क्या करना दोस्तों, माइंड स्क्रिप्ट का मतलब क्या होता है? अगर मुझे इस वर्ड को बोलना है अभी इसी वक्त, तो मेरा फुल फोकस इसी वर्ड को बोलने पर होगा। Ankush Pare global academy connect 2023 या 2023 या 2023, जैसा आपको बोलना चाहिए, राइट? अगर आप फ्यूचर के वर्ड में जा रहे हैं तो प्रॉब्लम क्रिएट होगा। आज ये इवेंट होने वाला है, ये मुझे कल से पता था। कितने लोग यहाँ पर हैं जिनको रात को नींद नहीं आ रही थी, यहाँ कल की यार सेशन है, सेशन है, ऐसा कोई है? अच्छा, कितने लोग यहाँ पर है जिनको आज सुबह से एंग्जाइटी आ रही थी अरे भाई सेशन है, सेशन है? अच्छा, कितने लोग को एक घंटे पहले एंग्जाइटी आ रही थी अरे सेशन है, सेशन है, ऐसे कितने लोग हैं? आ रही थी एंग्जाइटी। एंग्जाइटी क्यों आ रही थी आपको दोस्तों? बिकॉज आप फ्यूचर में जा रहे थे।
समझ रहे ना? जब इंसान फ्यूचर में जाता है तो बहुत सारे पॉसिबिलिटी को देखता है, इमेजिनेशन करता है, और उसी इमेजिनेशन में आपके अंदर क्या होता है, एंग्जाइटी आती है। एंग्जाइटी किस चीज़ की आती है कि मैं कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, मैं बोल पाऊँगा या नहीं बोल पाऊँगा, कैसा होगा, क्या होगा, वहाँ पे लोग कौन होंगे, मैं अपने आप को इंट्रोडक्शन कैसे दूंगा, कैसा होगा, ये सब कुछ पॉसिबिलिटी आप इमेजिन कर रहे हैं। तो वहाँ पर एंग्जाइटी की बारी आपके अंदर, क्योंकि आप फ्यूचर स्टेट में जा रहे हैं। तो मेरा थर्ड सीक्रेट क्या है कि मैं हमेशा माइंड स्क्रिप्ट को फॉलो करता हूँ, मैं हमेशा प्रेजेंट स्टेट का पार्ट ही रहता हूँ। आपको हमेशा for a life time mind script को फॉलो करना चाहिए। माइंड स्क्रिप्ट क्या बोलते हैं Kuldeep? Be in a present state, be in a present state, write down this secrets, be in a present state. Present state में रहना सीखे आप। ये तीन ही सीक्रेट है जो मैं पर्सनली फॉलो करता हूँ, या मैं बोल सकता हूँ कि ये अपना समरी है। समरी क्या है मेरे लाइफ का जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ आज। ब्रीदिंग स्टेट मेरा नॉर्मल है, यस है। मैं सुन पा रहा हूँ खुद को, हाँ मैं हर वर्ड को सुन पा रहा हूँ अभी भी, क्यों मेरा आवाज़ थोड़ा सा लाउड कर रहा हूँ मैं, राइट। तीसरा, मेरे दिमाग में फ्यूचर को लेकर एक भी थॉट नहीं कि मैं अटकूंगा नहीं अटकूंगा, क्या होगा। समझ रहे आप, समझ रहे मेरी बात को? Getting a point everyone? So ये तीन सीक्रेट अगर आप फॉलो करते हैं, कोई भी प्रैक्टिस नहीं करनी आप, अगर प्रैक्टिस करनी ही है ना तो थोड़ी बहुत अपने माउथ ओपनिंग की कर लो, थोड़ी बहुत स्पीड मैनेज करने की कर लो, थोड़ी बहुत ब्रीदिंग की कर लो, बस। और आप ये सोच रहे कि यार प्रैक्टिस नहीं किया इसलिए मेरा stammering वापस आ रहा है, नहीं, आप सोचो कहीं ना कहीं आपका ब्रीदिंग ब्लॉकेज वर्ड में, एंग्शियस सिचुएशन में चेंज हो रहा है, इसके कारण आपका आउटपुट गलत आ रहा है। मैं जैसे बात कर रहा हूँ, मेरा आउटपुट क्या है? फ्लुएंसी। क्यों है? मेरा ब्रीदिंग नॉर्मल है। अगर आपका ब्रीदिंग नॉर्मल है, अगर आप खुद को सुनते हैं, अगर आपका प्रेजेंट स्टेट का पार्ट है, तो आपका आउटपुट कैसा आएगा? फ्लुएंस आएगा। अगर आपका ब्रीदिंग नॉर्मल नहीं है तो आपका stammering. क्यों? Stammering is what everyone, stammering is a output. समझ रहे आप? जैसे बात किए Sohail, stammering is output. Output किस चीज का? आपके रूट कॉज का। रूट कॉज क्या है आपका? शायद से कि आप पहले ही सोचते कि यार ऐसा होगा वैसा। ओके एवरीवन समझ रहे मेरी बात को? तो तीन सीक्रेट जो मैं एक्चुअली पर्सनली फॉलो करता हूँ या हमेशा लाइफ टाइम फॉलो करूंगा, वो पहला। दूसरा जो आपको याद रखना है हमेशा, वो क्या है? रूट कॉज पर काम करो। आप सबको अपने रूट कॉज पता है, नहीं भी बताया तो भी सिंपल है, अपने आप को क्वेश्चन पूछो कि मैं क्यों स्टैमर करता हूँ, यहाँ पे क्या हो सकता है, वहाँ पे क्या हो सकता है। I hope this point is clear to you till now. Introduction के बाद मैंने आपको जो बताया, कुछ नया सीख रहे हैं आप? आपने जो मुझे ऑनलाइन देखा और आप जो मुझे ऑफलाइन देख रहे हैं सेम है।
किसी के मन में डाउट है कि यार ऑनलाइन में कोई भी बात कर सकता है, ऑफलाइन बात करके दिखाओ, ऐसा होता है, दिमाग में चलता है, चलता है। मुझे लोग बोलते हैं कि यार ऑनलाइन तो कोई भी बात कर सकता है, ऑफलाइन बात करके दिखाओ। सेम मैं बात कर रहा हूँ आपके साथ जैसे ऑनलाइन में बात कर रहा, ऑनलाइन में बात कर रहा था, राइट? तो कोई डाउट है भी? बट लोगों को डाउट आता है यार ऑनलाइन कोई भी बात कर सकता है, वीडियो शूट पे तो कोई भी बात कर सकता है, ऐसे बात करके दिखाओ ना, आपके सामने प्रूफ है। मैं एग्जाम्पल हूँ कि stammering आप इजीली ओवरकम कर सकते हैं। सो आप बहुत लकी लोग हैं आज कि इतने लोगों को हमने इन्विटेशन देने के बाद भी जो हमारे सामने बैठे हैं वो बहुत ही डेडिकेटेड लोग हैं, जो एक्चुअली कुछ करना चाहते हैं। भले आप पुणे से हो इसलिए आ रहे हैं, I don't care, but आप आ रहे हैं ये बहुत बड़ी बात है। ये दिखाता है कि आप लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहते हैं। तो दुनिया में ऐसे लोग बहुत हैं जिनको stammering ठीक करना है, बट बहुत कम लोग stammering ठीक क्यों कर पाते हैं? क्योंकि उनके अंदर डेडिकेशन ही नहीं होता है। बस वो खाली दो चार महीने प्रैक्टिस करते बोलते कि नहीं अभी छोड़ देना है। आपको प्रैक्टिस नहीं करना है, बट आपको डेडिकेशन के साथ चीज़ों को फॉलो करना चाहिए, राइट? मैं आपको कभी भी ये नहीं बोलूँगा कि आपको प्रैक्टिस ही करनी है दोस्तों, प्रैक्टिस मत करो, बट एटलीस्ट उसके ऊपर तो काम करो जहाँ पर आपको प्रॉब्लम है, ठीक है? So till now we have cleared this three secrets. सबको मज़ा आ रहा है, कुछ नया सीख रहे हैं आज, दिल से बता रहे हैं ना, मतलब है सच में, तो हाँ बोल रहे, ठीक है। So let me share with you my story of five years के मैंने शुरुआत कैसे की, और मुझे एक्चुअली यकीन नहीं हो रहा है कि मैं आज आपके सामने बात कर रहा हूँ, टू बी ऑनेस्ट। क्यों पता है? क्योंकि मैं बचपन से मुझे stammering का इशू था। मेरे साथ दोस्तों ऐसा हुआ है कि मैं जब छः साल का था ना, तो मुझे इलेक्ट्रिक शॉक लगा। इलेक्ट्रिक शॉक लगा, वो मशीन रहती ना, पानी की मशीन रहती, वाटर पंप मशीन रहते घर पे। मेरा गलती से हाथ उस बैटरी पे गया और उससे मुझे शॉक लगा, बहुत ज़ोर से शॉक लगा, जिसके कारण मेरा फंबलिंग स्टार्ट हुआ था। अब जैसे फ फ फ फ फंबल होता है ना, वैसे फ फ फ फंबल के कारण लोग मेरे मुझे चिढ़ाने लगे, अरे फ फ फ फंबल प प प पारे, ऐसे की बात कर रही है। तो वो मेरे दिमाग में बहुत ज़्यादा घुस गया अंदर। मैं पहले अपने क्लास में मॉनिटर था, मैं कैप्टन था, मैं स्टेज पे बात करता था, पोएम्स बोलता था, या मेरी क्लास को मैं रिप्रेजेंट करता था, मैं सब कुछ करता था। बट एक दिन ऐसा आता है मुकेश मेरे लाइफ में कि यार प प प आ गया, फ फ फ आ गया, मेरे रिलेटिव हंसने लगे, मेरे दोस्त हंसने लगे, अरे कि ये क्या हो रहा है, ऐसे की बात कर। आपके साथ भी ऐसा हुआ है कि एक पर्टिकुलर पॉइंट में आपका लाइफ में कुछ टर्न आया है, फ फ फ आना स्टार्ट हुआ, आपको बुरा लगता है, फिर आप इंट्रोवर्ट पर्सन बन जाते हैं और फिर शुरू हो जाता है आपका एक नया जर्नी जिसको हम बोलते हैं कि आप शाय हो गए अभी लाइफ में। आप कम बात करते हैं ऐसा लोगों को लगता है, बट आप बहुत सारी बातें करते हैं, है ना अनिश? आप बहुत बात करते हैं, बट क्या लोग लोगों को लगता है कि आप बहुत कम बात करते हैं, राइट? सो ये पॉसिबिलिटी क्यों है? क्योंकि आप इंट्रोवर्ट पर्सन बनने लगे। आप इंट्रोवर्ट पर्सन नहीं है, आप बातें बहुत करना चाहते बट क्यों नहीं कर पा रहे? Stammering के कारण। तो मेरे लाइफ में मेरा प्रॉब्लम कब स्टार्ट हुआ? जब मैं सेवन स्टैंडर्ड में था। जब मैं जब मैं छः साल का था तब मुझे शौक लगा, फ फ प प प प स्टार्ट हुआ, उसके बाद फंबल हुआ, उसके बाद ब्लॉकेज और उसके बाद stammering ज़्यादा बढ़ने लगा और फिर मैंने स्टेज पर जाना छोड़ दिया। आपके कौन से एज में आपने चीज़ों को करना छोड़ दिया, बताओ मुझे भी। सो, आप में से कितनों को लग रहा है कि अभी यार stammering is just a habit? सबको लग रहा है stammering इज जस्ट, मुझे भी लगा था stammering is habit. So stammering ठीक करने का सबसे बेसिक पॉइंट क्या है कि stammering इज अ हैबिट दोस्तों, आपकी आदत है जिसको आपको बदलना चाहिए, राइट। आदत ब्रीदिंग के साथ हो सकती है, आदत लिसनिंग के साथ हो सकती है, आदत हो सकती है कि आप डाउटफुल है अपने बारे में, it can be anything, but वो हैबिट ही है। तो बचपन से मुझे stammering का इशू था। मैं जब तेईस साल का हुआ तब मैंने अपने stammering को ठीक कर दिया। अब stammering को ठीक करना मतलब क्या होता है कि मैं एक भी वर्ड पे फंबल या स्टैमर नहीं कर रहा था। हाँ, डाउट आ रहे थे, राइट। डाउट हमें आते हैं क्योंकि हम उस एक्सपीरियंस को हमने अभी तक एक्सपीरियंस नहीं किया, उस फेज को हमने एक्सपीरियंस नहीं किया। आपको भी यहाँ पर आने से पहले डाउट आ रहे थे, अब जब आप ऑलरेडी यहाँ पर आ चुके तो आपको अच्छा लग रहा है कि ठीक है मैंने बात किया। अब अगर आप नेक्स्ट टाइम वहाँ पर आएंगे ना यहाँ पर, तो आप अच्छा बात करेंगे, ये आप नोटिस करना, राइट। तो डाउट कब आते हैं हमें? आ, सचिन, सचिन आपका नाम? सचिन। सुन, हमें डाउट कब आते हैं सचिन? जब हम उस चीज़ को इसके पहले फेस नहीं किए तभी हमें डाउट आते हैं। तो मेरा और एक कंसेप्ट आपके लिए ये है दोस्तों कि अगर आपको इसको पूरी तरह से ठीक करना है ना, जितना हो सके उतना उन डाउट्स को सॉल्व करने के लिए उसको फेस करना स्टार्ट करो, राइट। टाइम आपके पास लिमिटेड रहता है, आपको जब भी चांस मिले लोगों से बात करो, स्ट्रेंजर से बात करो, बातें ज़्यादा करो, आप बातें बहुत कम करो। मेरा एक्चुअल इंटरेस्ट ज़्यादा बात करने में रहता है, और बात भी कैसे करना है, टेक्निक के साथ करो। टेक्निक क्या मतलब क्या होता है, मतलब हैंड मूवमेंट से करो, पॉज लेके करो, एक्सप्रेशन से करो, ये बहुत सिंपल सी टेक्निक है ना। आप स्टैमर करते हैं क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस कम है अच्छा बात करने का, राइट। अच्छी बात करने का एक्सपीरियंस लेना चाहिए। तो 2018 में मैंने स्टार्ट किया मेरी जर्नी को। 2018 से कोई मुझे जानता है यहाँ पर जो 2018 से मैंने स्टार्ट कोई है जो मुझे जानता है 2018 से? तो मैंने सबसे पहले वीडियो अपना अपलोड किया यूट्यूब पे कि how to overcome stammering in seven days, ऐसे डाल दिया भाई चलो कुछ तो कैची लाइन डालनी है तो डाल दिया। तो सबसे पहला कमेंट आता है कि जब मैंने उसको इंग्लिश में बनाया था तो इंग्लिश में लोगों ने एक नीचे कमेंट किया कि तेरे घर के ऊपर से अंग्रेज गए थे क्या। So that was a very negative comment for me कि यार ऐसे लोग मुझे बोल रहे हैं। वहाँ पे डिसलाइक भी आए कुछ, मैंने अच्छा बोला, मुझे चार घंटे लगे एक छोटा वीडियो अपलोड करने के लिए, शूट करने के लिए। तो that was a very demotivating concept for me कि यार मुझे लोग ऐसे बोल रहे, डिसलाइक कर रहे, बट स्टिल I thought कि जब मैंने जॉब को तो छोड़ा है, मुझे लाइफ में कुछ करना है अच्छा, तो मैंने 2018 में पहला वीडियो अपलोड किया, शायद मार्च में किया होगा। मैंने फरवरी में अपना जॉब छोड़ दिया था, मार्च में अपना पहला वीडियो अपलोड किया था और अगस्त 2018 में मुझे सबसे पहला क्लाइंट मिला था।
एक्चुअली वो क्लाइंट नहीं था मेरा, उन्होंने मुझे कॉल किया। तब मैं इंटरव्यू देने जा रहा था किसी कंपनी का, तो हेलो सर मैं यहाँ से बात कर रहा हूँ, मैंने आपका वीडियो देखा, क्या आप मुझे सिखा सकते हैं कि इसको कैसे ठीक करना है? मैंने बोला कि let me think और मैं आपको फिर बाद में कॉल करता हूँ। फिर मैंने उनको दस मिनट के बाद कॉल किया, ये सोच कर कि भाई चलो एटलीस्ट कुछ ना कुछ तो स्टार्ट करना है मुझे, जॉब नहीं तो एटलीस्ट ये तो स्टार्ट करना। तो फिर मैंने इसको बोला कि ठीक है मैं रेडी हूँ स्टार्ट करने के लिए। तो हमने वहाँ पर व्हाट्सएप पे क्लास लेना स्टार्ट किया। अब आपको पता है कि मोबाइल रहता है तो ऐसे व्हाट्सएप पे देखना पड़ता है और कॉल पे बात करना पड़ता है। तो मेरी जर्नी 2018 से ऐसे स्टार्ट होती है। फिर आज आ रहे दोस्तों 2023, हमारा अच्छा बैच training चलता है, आप हमारे क्लाइंट हैं, आप आते हैं सीखते हैं चीज़ों को। तो मेरे पाँच साल में मैंने एक चीज़ को नोटिस किया है, जो मैंने पर्सनली आपको तीन सीक्रेट बताया, वो ये है कि ब्रीदिंग अगर आप नॉर्मल रखते हैं, अगर आप एक्टिव लिसनिंग करते हैं, अगर आप माइंड को फॉलो करते हैं, you will never stammer in your life. ये मेरा पाँच साल का एक्सपीरियंस है।